ऑलमोस्ट 20 दिनों का मार्च करने के बाद में Aemond Targaryen और सर क्रिस्टन कोल पहुंचते हैं हैरनहेल को। यहाँ पर आते ही वो देखते हैं कि पूरा हैरनहेल का massive humongous castle literally empty था। हैरनहेल के ऊपर से Aemond कई बार वेगार ड्रैगन को घुमाता है ताकि वो डेमोन और कराक्सस को नोटिस कर पाए और छुपे हुए ब्लैक्स के आर्मी को ढूंढ सके। बट इवेंचुअली Aemond को पता चलता है कि ऐसे कोई भी छुपी हुई आर्मी नहीं है और एक्चुअल में हैरनहेल का कैसल पूरा का पूरा खाली है। ये सब देख के वन आइड Aemond ने क्रिस्टन को कहा, देखा सर क्रिस्टन, अंकल डेमोन मेरे ड्रैगन वेगार के खौफ से भाग गया। बट उन्हें थोड़ी ही देर में पता चलता है कि हैरनहेल के एक ह्यूज टावर में कुछ लोग वहां पर मौजूद है। सो हैरनहेल के ह्यूज कैसल के एक टावर में सर साइमन स्ट्रॉन्ग, उनका पूरा परिवार जिसमें उनकी बीवी और कुछ बच्चे थे और कुछ नेफ्यूज वगैरह थे, ऐसा सब ये स्ट्रॉन्ग का परिवार। फिर हैरनहेल में उनके लिए पहले काम करने वाले कुछ नौकर और उनके सोल्जर्स, फिर हैरनहेल के आजू बाजू के बस्ती में जितने भी लोग पहले काम करते थे वो सब, and witch of Harrenhal Alys Rivers, ऐसे ऑलमोस्ट 200 लोग इस टावर में बंदी बनाए गए थे। तो ये सब वही लोग हैं जिन्हें डेमोन ने बंदी बनाया था जब उसने हैरनहेल को सबसे पहली बार सीज किया। तो डेमोन जब हैरनहेल को छोड़ के चला जाता है तब उसने इन सभी लोगों को जेल में से रिहा तो किया था, बट उन सभी को उसने एक कैसल में एक महीने का राशन वगैरह देके बंद कर दिया। डेमोन ने सभी दरवाजे और खिड़कियां बाहर से बंद करवा दी थी ताकि ये सभी लोग हैरनहेल के मैसिव कैसल के एक टावर में अंदर बंदी बन सके। यहीं पर सबसे पहली बार Aemond और क्रिस्टन कोल की मुलाकात होती है साइमन स्ट्रॉन्ग और एलिस रिवर्स के साथ। यहाँ पर Aemond जैसे ही सर साइमन स्ट्रॉन्ग से बात करने लगता है कि यहाँ पर एग्जैक्टली क्या हुआ है, तो साइमन स्ट्रॉन्ग से Aemond को एक बहुत ही बुरी न्यूज पता चली। यहाँ पर साइमन स्ट्रॉन्ग और कई सारे लोगों को डेमोन ने बंदी बना के रखा था ताकि वो साइमन यहाँ पर Aemond को एक मैसेज दे सके, एंड that message was कि डेमोन को Aemond आ रहा है ये पता चल गया है और वो इस समय पर रेनीरा के साथ मिलकर किंग्स लैंडिंग का आयरन थ्रोन का तख्त लेने के लिए चला गया है। तो ये चीज़ जैसे ही Aemond को पता चलती है यहाँ पर, तो पहले तो उसे यकीन ही नहीं होता, बट then यही कुछ दो दिनों के बाद में एक ऑफिशियली रेवन हैरनहेल में पहुंचा जिसे पढ़कर एमोंड के पांव तले जमीन खिसक गई। इस लेटर में फॉल ऑफ किंग्स लैंडिंग के बारे में सब कुछ इंफॉर्मेशन थी और एकदम डिटेल में बताया गया था कि आयरन थ्रोन पर अभी क्वीन रेनीरा बैठी हुई है और उसके सामने एलिसेंट ने बेंड नी कर दिया है। अभी ये लेटर कोई फर्जी नहीं है और एकदम असली लेटर है, ये एमोंड को पता चला क्योंकि ये लेटर लिखा हुआ था उसी के बहन हेलेना ने। वो उस लेटर को वहीं पे फाड़ देता है और एमोंड गुस्से से वहां पर पागल हो गया। उस समय पर हैरनहेल के ह्यूज दरबार में कई सारे ग्रीन्स के नाइट, मैन एट आर्म्स और कुछ माइनर लॉर्ड्स मौजूद थे और उन सभी के सामने एमोंड का इस तरीके से मुंह काला हो गया था। पूरे दरबार को वहां पर पता था कि एमोंड कितना बड़ा स्टूपिड है और यही सब दरबार में चीजें देख के एमोंड बौखला गया। वहां पर सर क्रिस्टन उसे शांत करने की कोशिश करता है, बट एमोंड और पागल होता है और गुस्सा होता है और उसके इस गुस्से का पहला शिकार होता है सर साइमन स्ट्रॉन्ग। तो रेवन से आए हुए लेटर में मेंशन था कि लैरी स्ट्रॉन्ग और एगॉन द सेकेंड गायब हो गए हैं, तो यहाँ पर एमोंड को लगता है कि लैरिस ने ही उसका कुछ गेम खेला और एगॉन द सेकेंड और ग्रीन्स को धोखा दिया। स्टूपिड एमोंड को यहाँ पर लगता है कि स्ट्रॉन्ग्स धोखेबाज है और लैरिस ने उनके साथ गद्दारी की और इसीलिए वो उसकी सजा यहाँ पर सर साइमन स्ट्रॉन्ग को देना चाहता था और इसीलिए वो सर साइमन स्ट्रॉन्ग के साथ में एक ड्यूअल करता है और बेचारे बूढ़े साइमन स्ट्रॉन्ग को उसने मार गिराया। सिर्फ उसको मारने से उसका मन नहीं भरता तो वो लिटरली वहां पर पूरे के पूरे साइमन स्ट्रॉन्ग के फैमिली को एक एक करके अपने हाथों से काट के मारता है। उन सबको मारने के बाद में एमोंड धीरे धीरे कई सारे अलग अलग लोगों को अपने हाथों से मारने लगता है और सब जगह पर जुल्म शुरू करता है। एमोंड का गुस्सा दिन ब दिन पागलपन में बदल रहा था और क्रिस्टन कोल को समझ में ही नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। बट इवेंचुअली इस एमोंड के गरम दिलो दिमाग को राहत मिली जब उसकी नजर पड़ी खूबसूरत एलिस रिवर्स पर। यहाँ पर मिस्टीरियस विच ऑफ हैरनहेल यानी कि चुड़ैल ऑफ हैरनहेल का एक जलवा शुरू हो गया। धीरे धीरे उस एलिस रिवर्स ने अपने हुस्न और अदाओं से एमोंड को पागल कर दिया और अपने बिस्तर में वो उसे खींच लाई। कुछ भी समझने के पहले ही यहाँ पर सेक्सी चुड़ैल एलिस रिवर्स और एमोंड के बीच में एक गर्मा गर्म अफेयर शुरू हो गया।
Aemond वहां पर गुस्से में तो पागल था ही, बट वो दिन ब दिन एलिस रिवर्स के प्यार में भी पागल होने लग गया। एलिस रिवर्स के साथ में हर रात एकदम रंगीन बिताने के बाद में Aemond धीरे धीरे थोड़ा क्यों ना हो ठंडा जरूर होने लग गया था। बट एक दिन वापस Aemond को फिश फीड के वॉर के बारे में पता चला और वो वापस गुस्सा हो गया। But then again Alys Rivers ने Aemond को सभी के सामने किस किया और Aemond उसको वापस उठाकर अपने बेडरूम में लेके गया। तो नीचे साउथ में किंग्स लैंडिंग में ग्रीन्स आयरन थ्रोन को गवा बैठे थे, बट यहाँ पर Aemond अपना दिलो दिमाग इस एलिस रिवर्स के लिए गवा बैठा था। Aemond को इस तरीके से इस औरत के पीछे पागल होते हुए देख के सर क्रिस्टन कोल को बहुत गुस्सा आने लगता है और वो सीधा एक दिन Aemond के साथ में आर्ग्यूमेंट करता है। क्रिस्टन कोल वहां पर सीधा Aemond को बताते हैं कि अभी हैरनहैल अपना हुआ है तो वो एक अच्छी चीज है, यहाँ पर अभी हम हमारे ग्रीन्स के आर्मी का एक स्ट्रॉन्ग होल्ड बना सकते हैं, यहाँ पर से हम अपने अटैक्स को प्लान कर सकते हैं। आगे क्रिस्टन कोल Aemond को कहता है कि उन्हें साउथ में जाके लॉर्ड ऑर्मुंड और डेरॉन से मिलना चाहिए और फिर उनके कंबाइंड आर्मी ने मिल के किंग्स लैंडिंग पे अटैक करना चाहिए। ये क्रिस्टन कोल का एक अच्छा सजेशन सुनने के बाद भी Aemond का स्टुपिडिटी और ईगो खत्म ही नहीं हुआ था। वो यहाँ पर पागलों के तरह क्रिस्टन को कहता है, सिर्फ कायर लोग ही धोखेबाज ट्रेटर्स से भागते हैं, मैं कायर नहीं हूं, मैं सीधा अकेला जाके किंग्स लैंडिंग पर अटैक करूंगा और आयरन थ्रोन को जीतूंगा। सो यहाँ पर पागल Aemond का प्लान होता है कि वो अकेले वेगार से छह छह ड्रैगन्स को हराएगा और आयरन थ्रोन को जीत लेगा। तो ये सुनने के बाद में क्रिस्टन कोल वापस Aemond के साथ में आर्ग्यूमेंट करके कहता है, इस समय पर एगॉन द सेकेंड भागा है तो मे बी वो सनफायर को ढूंढ के अपने को फाइट में मदद कर सके, and maybe who knows even Helaena अपने ड्रैगन ड्रीम फायर पे बैठ के उनको मदद कर सके। तो इस तरीके से क्रिस्टन कहता है कि there is a chance that Greens अभी भी चार चार ड्रैगन्स इकट्ठा कर सकते हैं, उनके पास अभी भी चार ड्रैगन्स हो सकते हैं, वेगार, सनफायर, ड्रीम फायर और टेसारियन। तो ऐसे चार ड्रैगन्स रेनिरा के छह ड्रैगन्स के खिलाफ जरूर फाइट कर सकते हैं और वैसा ही करने में उनकी ज्यादा समझदारी होगी, ऐसा क्रिस्टन कोल का यहाँ पर ओपिनियन होता है। तो ये सभी चीजें Aemond कुछ टाइम के लिए अच्छे से सुनता जरूर है, बट उसके बाद में Aemond वापस एकदम स्टूपिड रिप्लाई देता है। वो कहता है ये सब मतलब नॉनसेंस है, दिस इज क्रेवन्स कोर्स, मतलब ये एक भगोड़े भीगी बिल्ली का एक भागने का प्लान है, ऐसा Aemond कहता है। अब ये सुनने के बाद में वहां पर क्रिस्टन कोल को बहुत गुस्सा आता है और वो उस रूम से गुस्से में निकल गया।
तो आखिर एमोंड ऐसा चूते के तरह क्यों बिहेव कर रहा है? व्हाट्स रॉन्ग विथ हिम? तो इसका जवाब देने के लिए हमारे पास तीन क्रॉनिकलर्स की तीन अलग अलग थियरीज है। सबसे पहले ग्रैंड मास्टर मनकन के थियरी के अनुसार एमोंड अभी इस तरीके से बौखला गया था क्योंकि एमोंड में बहुत ही ज़्यादा हमेशा से ईगो रहा और वो वैसा ही थोड़ा सा ईगो मैनियक किस्म का बंदा था और इसीलिए उसने वैसे डिसीजन लिए। अब ये मनकन का ओपिनियन थोड़ा सा नॉर्मल था, बट असली वाइल्ड थियरीज मिलती है यूस्टस और मशरूम से। तो सेप्टन यूस्टस के मुताबिक एक्चुअली एलिस रिवर्स ने कुछ लव पोशन वगैरह पिलाकर एमोंड पर कुछ काली जादू की थी। एमोंड इस समय पर सिर्फ और सिर्फ एलिस रिवर्स के साथ में रहना चाहता था, उसके साथ संबंध बनाना चाहता था और इसका रीजन था चुड़ैल ऑफ हैरनहैल एलिस रिवर्स का कुछ भयानक जादू। इस समय पर एमोंड एलिस के लिए इस तरीके से पागल हो गया था कि वो उसे छोड़ के जाने के बारे में सोच भी नहीं सकता था और उसके ऐसे बर्ताव का रीजन सिर्फ और सिर्फ कुछ काली जादू हो सकती है। तो ऐसा सेप्टन यूस्टस का कहना था और एक्चुअली इवन मशरूम इस चीज पे अग्री करता है, बट हमेशा के तरह Mushroom always goes one step ahead. तो मशरूम के मुताबिक एक्चुअली एलिस रिवर्स ने एमोंड और क्रिस्टन कोल ऐसे दोनों को लव पोशन पिलाया था और उस पोशन के वजह से दोनों भी एलिस रिवर्स के साथ में संबंध बनाते और दोनों भी उसके प्यार में पागल हो गए थे। तो मशरूम यहाँ पे कहता है कि इस बात से एमोंड काफी जलस होने लगा था और उसका मन तो करता था कि वो क्रिस्टन कोल का खून कर दे, बट उसके लाइफ में क्रिस्टन कोल इतने टाइम से काफी इंपॉर्टेंट रहा था, उसका एक समय का वो गुरु रहा था, इसलिए वो यहाँ पर क्रिस्टन कोल को अपने जेलसी के वजह से नहीं मारता। बट एमोंड फिर भी क्रिस्टन कोल को हैरनहैल में नहीं चाहता था। वो चाहता था कि क्रिस्टन कोल जल्द से जल्द हैरनहैल से कहीं तो चले जाए ताकि एलिस रिवर्स सिर्फ और सिर्फ उसकी हो सके। तो बेसिकली अगर हम सेप्टन यूस्टस और मशरूम की दास्तान मानते हैं तो एक ज़माने का चैड एमोंड अभी एक सिम बन गया था। तो एमोंड को उसके सो कॉल्ड प्यार एलिस रिवर्स के साथ में ही रहना था और क्रिस्टन कोल ये सब नहीं देख सकते थे। उन्हें जल्द से जल्द साउथ में जाना था ताकि वो लॉर्ड ऑर्मुंड हाई टावर के बड़े ग्रीन्स के आर्मी को ज्वाइन कर सके। और इसी के साथ साथ यहाँ पर क्रिस्टन कोल डिसाइड करते हैं that he will leave Harrenhal. कुछ ही टाइम के बाद में सर क्रिस्टन कोल अपने बड़े आर्मी को लेके हैरनहैल से नीचे साउथ के तरफ निकल गए। तो ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और कुछ ही दिनों के बाद में पूरे रिवरलैंड्स में टेरर ऑफ एमोंड टारगेरियन शुरू हो गया।
हर दिन कहीं ना कहीं हैरनहेल के आसपास के गांव और खेतों में अचानक से मॉन्स्टर वेगार आती और पूरा डिस्ट्रक्शन करके चला जाती। एमोंड का प्लान था कि अगर रेनीरा क्वीन बनी है तो ठीक है, बट वो रूल किस पे करेगी? मैं अपने वेगार ड्रैगन से पूरे के पूरे वेस्टेरोस को जला के राख कर दूंगा। अगर सभी लोग मरेंगे तो रेनीरा को कौन क्वीन मानेगा? तो इस तरीके से एमोंड पागल हो जाता है और रिवरलैंड्स में वो अपना एक टेरर शुरू करता है। एमोंड का यहाँ पर यह भी प्लान था कि वो अगर ऐसा टेरर शुरू करता है तो रेनीरा ज़रूर कुछ एक्शन लेगी और उसके खिलाफ कुछ ड्रैगन्स बैटल में वगैरह भेजेगी और एमोंड उन ड्रैगन्स को अपने ड्रैगन वेगार के ज़रिए मार गिराएगा। तो दोस्तों इस तरीके से the king maker Sir Criston Cole and the Kinslayer one eyed Aemond Targaryen एक दूसरे से जुदा होते हैं। They part ways and go in different direction. इस कहानी के नेक्स्ट चैप्टर में क्या-क्या स्पाइसी स्टोरीज होगी वो सब जानिए अगले चैप्टर में। Until then bye and take care.